ओम स्री गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं मेश रासी वालू हो जाओ ते यार क्योंकि अब आपको भगवान श्रीहरी विश्णुजी के असिरवास से 8 सितंबर से 14 सितंबर याने किन 7 दिनों में मिलने वाली है बहुत बड़ी खुशकबरी जा दोस्तो भगवान श्रीहरी विश्णुजी के असिरवास से आपके लिए 8 सितंबर से 14 सितंबर याने किन 7 दिनों का समय बहुती अच्छा समय साबित होने वाला है जा दोस्तो इन दिनों बन रहे गुरू पस्प योग से आपकी किस्मत चम की राशी वालों की किस्मत चमकने वाली है जा दोस्तो गिरहों में किस प्रिकार और कैसे परिवर्तन होगा और गिरहन अक्षतरों के साबसे यह दिन आपके लिए किस प्रिकार साबित होंगे किन-किन चीजों से आपको इन दिनों फायदा होगा और किन-किन चीजों से आपके इने साथ दिनों के शंपून और सटीक रासी पल के बारे में बताएंगे वीडियो बहत पपून है शुरू से लेकर अन्त तक पूरा देखें दोस्तों वीडियो का अगे शुरू करें सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं बगवान शुरू बात करते हैं कैसा रहेगा आपके लिए 8 सितंबर से 14 सितंबर यानि किन 7 दिनों का यह बहत पपून समय दोस्तों यह समय आप अपने वहवार तथा म्रदु भासिता दुआरा खराब संबंदों को सुधार ने में सफल रहेंगे आपकी सकारात्मक सोच जैसे भाग्य की अपेक्षा कर्म पर विश्वास करना आपके लिए श्वाबाविक ही उत्तम परिस्तितियां उत्पन करेगी घर में कोई धर्मिक आयोजन भी हो सकता है दोस्तों यह समय पिछले कुछ समय से चली आ रही बादाओं को दूर करने में आप सफल रहेंगे जिससे आप में आत्म संतुष्टी का भाववी रहेगा राजनितिक वे सामाजिक गतिविदियों में विसेस योगदान रहेगा एक खास मुकाम भी आपको इस समय हासिल होगा समय मान वे प्रतिश्टा वर्दक है धर्म कर्म वे आध्यत्मिक कार्र के प्रती रुची रहेगी वे विसे धर वे दुनियादारी के बीच बहतरीन संतुलन बना कर रखेंगे दोस्तो यह समय उधार दिये हुए किसी पैसे का कुछ हिस्सा आपको वापस मिल सकता है अपनी दिन चरिया को विविस्तित रखते हुए अपनी विसेस प्रतिबा को जागरित करने में समय व्यातीत होगा विसेस कर ग्रिहनियां स्वैम को साबित करने में सफल रहेंगी विध्यार्तियों को अपनी परिक्षा में सफल ताहसिल होगी बड़े वुजुर्गों का इसने और आशिरवाद आपको सदे बना रहेगा किसी जवतमंद मित्र की मदद करने से मन में खुसी रहेगी दोस्तो अपने उसुलों वे सिद्दान्तों के साथ किसी भी तरह का समझोता ना करना आपको मजबूत बना कर रहेगा दोस्तो यह समय अपनी समझ भूज वे बुद्धी मता के दुआरा अपने कारों को सुचारों रूप से संपन करने में आप सफल रहेंगे कारों को योजना बद तरीके से करना आपको विसेश सफल तप्रदान करेगा घर में मित्रो या महमानों का आगमन होगा तता सभी सदस्य आपसी मेल जोल का लुप्त उठाएंगे दोस्तो साती सात इस समय कभी कभी आपका मन मोजी स्वभाब दूसरों के लिए परिशानी का कारण बन सकता है घर में परिवारिक सदस्यों के साथ किसी छोटी सी बात को लेकर गलत फहमी उत्पन हो सकती है जिसकी वज़े से किसी बाहरी व्यक्ती का हस्त छेप हो सकता है दोस्तो यह समय ध्यान रखिए कि कोई अपना ही नजिदी की मित्र दोका या फिर ठगी कर सकता है युवा वर्ग की अपने केरियर के प्रती लापरवाही भविस्य के लिए नुकसान दैक रहेगी इसलिए साथानी रखना आपके लिए अतियावशक है दोस्तो यह समय किसी नजिदी की मित्र की नकारात्मक गतिविदी से आपको आगात या फिर धक्का लग सकता है गाड़ी या मकान संबंदित कागजाद आप बहुती समाल कर रखें दोस्तो कभी कभी किसी विसेस विसे को गहराई से जानने की इक्छा आपको अपने लक्षे से भटका सकती है थोड़ा सावधान रहें परन्तु जादा आत्मक केंद्रित होने से इसका नकारात्मक असर आपके व्यक्तिकत तथा परिवारिक जीवन पर पढ़ सकता है किसी धार्मिक उतसव में गरत फहमी की वज़े से किसी के साथ कहा सुनी हो सकती है इसलिए अपने वहवार को सैयमित बना कर रखना आपके लिए अति आवशक है दोस्तो यह समय अपने भाई भेनों के साथ संबंद मधुर बना कर रखें क्योंकि किसी प्रकार की कहा सुनी हो सकती है विद्यार्तियों का ध्यान अपनी पढ़ाई से बटक कर व्यर्थ के कारों में लग सकता है जिससे कोर्स पूरा करने में दिक्कत आ सकती है विद्यार्ति लोग अपनी पढ़ाई के प्रती किसी प्रकार का समझोता ना करें अन्यता रिजल्ट खराब हो सकता है अपने स्वयभाव को सहज वे संतुलित बना कर रखें क्योंकि गुस्से से परस्तितियां और अधिक बिगर सकती हैं कानूनी काम में भी आप ना उल्जे साफधन रहें दोस्तो बात करें लव लाइफ के नजरिये से तो यह समय पती पतनी के बीच एहम का टकराव हो सकता है परंतु समय रहते आप नकारत्मक परस्तियों को काबू में पा लेंगे जिससे पती पतनी में नजदी किया बढ़ेंगी विवा संबंदित कारों में वेस्टता भी बनी रहेगी दोस्तो साथि साथ अत्यादिक वेस्टता के कारण परिवार पर आप ध्यान नहीं दे पाएंगे परंतु जीवन साती का सयोग परिवारिक वातावरण को उचित बना कर रखेगा पती पत्नी के आपसी संबंद अच्छे रहेंगे प्रेम संबंदों में भी प्रेगड़त आएगी दोस्तो बात अगर आपके वेवेशाय और केरियर की करें तो इस समय आपकी कोई ऐसी बात उजागर हो सकती है जिससे आप गोपनिय रखना चाते थे वेवेशाय क कार रहें अभी लंबित ही रहेंगे नौकरी पेसा लोगों को भी आफिस से संबंदित कोई भी नजदी की यात्रा करनी पड़ सकती है जिससे आपको अधिक लाब पहुँश सकता है नौकरी में अपने टारगेट को पाने में आपको कामया भी भी हासिल होगी दोस्तो किसी के साथ शाजेदारी करते समय नुकसान फायदे की इस्तितियों पर भी अवस्थ से विचार विमर्स करें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो साथी साथ इस समय किसी प्रिक्टार की विवसाई के परतीस परदा में आपकी हार हो सकती है परन्तु इस दनाव को आप अपने उपर हावी होने ना दें तता धहरे पूरवक अपने अन्य कारों के परती समर्पित रहें अवश्य ही आपको सफलता प्राप्त होगी नौकरी में प्रमोशन या फिर ट्रांसफर के आपके लिए योग बन रहे हैं दोस्तो यह समय कर्यचित्र में कारों के बीच बीच में कुछ रुकावटे आ सकती हैं जिनकी वज़े से ओर्डर आदी पूरा करने में विलंब हो सकता है करमचारियों की गतिविद्यों को आप नजर अंदाज ना करें वे लोग किसी प्रकार की राजनिती उत्पन कर सकते हैं साफधान रहें दोस्तो साथी साथ यह समय मसीनरी वे तेल सम्मंदित व्यवसाय भरपूर मुनाफे कमाने की इस्तिती में हैं इसलिए पूरा ध्यान अपने काम पर ही केंदिरित रखें परन्तु हर काम में पेपर सम्मंदित कारों को पूरी तरह व्यवस्तित रखना आपके लिए अति आवशक हैं किसी प्रकार की इंक्वारी आदी बैठ सकती हैं साफधान रहें दोस्तो साथी साथ खान पान से सम्मंदित व्यवसाय धीरे धीरे व्यवस्तित होंगे अपने काम की क्वालिटी में और अधिक सुधार लाने की आपको आवशक्ता है जो आपके लिए बहुती फैदेबंद साबित होगा दोस्तो बात अगर आपके स्वास्थ की करें तो यह समय आपका स्वास्थ उत्तम रहेगा किसी प्रकार की चिंता आप ना करें वाहन या मसीन सम्मंदित उपकरणों का सावधानी पूरुवक आप उपियोग करें क्योंकि किसी प्रकार की चोट या फिर एक्सिडेंट की आसं का बन रही है दोस्तों साती सात यूरीन इंफेक्शन जैसी समस्या उत्पन हो सकती है तरल प्रधारतों का अधिक से अधिक आप सेवन करें गलत खान पान की वज़े से गैस वे पेट खराब होने जैसी समस्या उत्पन हो सकती है प्रकर्तिक चीजों को अधिक से अधिक सेवन मिलाएं जो आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छा रहेगा